अगर जाने अनजाने में अगर हम कोई पाप कर लेते हैं तो इसके मुक्ति का क्या उपाय है? ये सवाल राजा परीक्षित सुखदेव जी से पूछ रहे हैं कि प्रभुवर, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि बहुत सारे पाप जो हैं वो अनजाने में हो जाते हैं, जैसे कोई चींटियां मर जाती है, कोई कीड़े मर जाते हैं, श्वास लेते हैं तो श्वास के माध्यम से कितने जीव मर जाते हैं, भोजन बनाते हैं उस समय लकड़ी जलाते हैं, लकड़ी में भी कीड़ा होता है, उसमें कितने जीव उससे मर जाते हैं। और बहुत सारे ऐसे पाप हैं जो अनजाने में हो जाते हैं, तो उस पाप से मुक्ति का कोई उपाय है भगवान? तो आचार्य सुखदेव जी ने कहा कि राजन, ऐसे पाप से मुक्ति के लिए रोज प्रतिदिन पांच प्रकार के यज्ञ करने चाहिए। महाराज परीक्षित ने कहा कि भगवान, एक यज्ञ यदि करना पड़ता है तो सोचना पड़ता है, और आप कह रहे हैं कि पांच यज्ञ करें और वो भी रोज। तो आचार्य सुखदेव जी ने सभी मनुष्यों के कल्याण के लिए बहुत ही सुंदर बात बता रहे हैं। बोले राजन, पहली यज्ञ है कि जब घर में खाना बने यानी कि रोटी बने तो सबसे पहली रोटी गऊ के लिए निकाल देना चाहिए। दूसरी यज्ञ है राजन, चींटी को रोज दिन कुछ आटा वृक्षों की जड़ के पास डाल दें। और तीसरी यज्ञ है कि हे राजन, आप चाहे कोई भी मानव हो, उसको रोज पक्षी के लिए थोड़ा सा अन्न डालना चाहिए। और चौथी यज्ञ है आटे की गोली बनाकर रोज पोखरा तालाब जो आपके नजदीक में है उसमें मछली के खाने के लिए डालना चाहिए। और पांचवी यज्ञ है राजन, भोजन जब बनाते हैं तो भोजन बनाकर अग्नि भोजन रोटी बनाकर उसके टुकड़े टुकड़े करके उसमें घी, चीनी इत्यादि मिलाकर और अग्निदेव को भोग लगाएं। अतिथि का सत्कार करे, कोई भिखारी आवे तो उसे कभी जूठा अन्न भिक्षा में नहीं दे। राजन, ऐसा करने से अनजाने में किए हुए पाप से मुक्ति मिल जाती है और हमें उसका दोष नहीं लगता है और उन पापों का फल हमें नहीं भोगना पड़ता है। तो फिर सुखदेव जी ने, फिर राजा परीक्षित ने पूछा कि भगवान यदि गृहस्थ में रहकर कोई मनुष्य अगर ऐसा यज्ञ नहीं कर पाता है तो उसका क्या उपाय है? तो वहाँ पर सुखदेव जी कहते हैं कि नरक से मुक्ति पाने के लिए हम प्रायश्चित करें। कोई व्यक्ति तपस्या के द्वारा प्रायश्चित करता है, कोई ब्रह्मचर्य पालन करके प्रायश्चित करता है, कोई व्यक्ति यम नियम आसन के द्वारा प्रायश्चित करता है, लेकिन मैं तो ऐसा मानता हूँ राजन कि केवल हरि नाम संकीर्तन से ही जाने और अनजाने में किए हुए सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। इसलिए राजन, अगर कोई यज्ञ नहीं हो सके तो भगवान राम और कृष्ण का नाम जपें। इसके नाम जपने में कोई समय की आवश्यकता नहीं है। किसी भी तरह भाव कुभाव अनखा लसू नाम जपत मंगल दिशि दसू, सोते जागते उठते बैठते प्रभु का नाम जप जपते रहें, आपके सारे पाप समाप्त हो जाएँगे। तो बोलिए जय जय सिया राम, जय सिया राम।